मिडिल इस्ट में तनाव बढ़ता जा रहा है ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि दुनिया में एक और बड़ा युद्ध होने वाला है रिपोर्ट देखें वार्स जोन में आ गया इरान इस्राइल पर पहली मिसाइल लॉँच खाड़ी में युएस सेन अड़ डेफ वास टार्गेट शहाब द्री से दहलेगा इस्राइल सेजिल से ओड़ेंगे युएस के जंगी पेड़े इरान इस्राइल टककर ट्रम्प लाएंगे बड़ा ट्वेस्ट विस्फोटर विद्भनसक हतियार महाविनाशकारी प्रहार इस्लामिक रेवलूश्री गार्ड्स कोर ने युद्ध का ट्रेलर दिखा दिया है समंदर में इरान अपने दुश्पनों को मोतोर जवाब देने उतर गया है बैटल शिप, मिसाइले, डेस्ट्रोय और महाविनाशकारी हतियारों से लैस इरानी नेवी तहलका मचा रही है इस्रेल और अमेरिका से टकर लेने का ऐलान भी इरानी नेवी के टॉप कमांडर्स ने कर दिया है लेकिन इरान के तैश में आते ही अमेरिका बैक फुट पर चला किया बाइडन ने इरान के जवाबी हमले पर क्या कहा बहुत गोर से देखिएगा इस्रेल भी इरान के गुसे और बदले की आग को देख धर्रा गया है लेकिन इरान अब रुकने वाला नहीं है किसी भी चाल में फसने के लिए कामने इरेडी नहीं है कि ईरान में घुस करहानिया का मर्डर गाजा में मोहम्मद दizers का सफाया लेपनान में हेजबॉला की पिट्राई यमन में हूथियों पर हमले क्या क्या बरदाष्ट करेगा इरान एरान के बरदाष्ट के हद बार हो गई है इरान के पास जवाब देने के सिवाद कोई और रास्ता नहीं बचा है इरान सब्र का और इम्तिहान देने के लिए तयार नहीं है इरान के सरवे सरवा अली खामनेई ने इसरेल को, अमेरिका को और उसका साथ दे रहे अरब देशों को अपनी मिसाइल ताकत का एसास कराने का मन बना लिया है इरान धमकी की बजाए अब धमाके के मनसूबे बना चुका है लेकिन इरान के पलटवार से मचने वाली तबाही कानुमान लगाने के बाद अमेरिका ने युद्ध पर ब्रेक लगाने की कोशिशें शुरू कर दी है सही माएने में कहा जाए तो सुपर पावर ने इरान के आगे सरेंडर कर दिया है प्रेसेडेंट जो बाइडन का ये बयान फिर सुनिये सिर्फ एक शब्द में उनका खौफ जाहिर हो रहा है प्रेसेडेंट जो बाइडन ने ये अपील डेलावेर में चर्थ से निकलते हुए की है बस एक शब्द में उन्होंने आने वाले खत्रे से अमेरिका को बचाने की गुजारश इरान से की है इसकी वज़े क्या है? क्या अमेरिका को इरान से भिढ़ने में डर लग रहा है? क्या अमेरिका को इसरेल की तबाही का खौफ सता रहा है? क्या अमेरिका अरब वर्ल्ड में अकेले पड़ चुका है? क्या मिडल इस्ट में सुपर पावर के हस्ती मिट सकती है? इरान के तेवर और ताकत तो यही सिगनल दे रहे हैं कि अमेरिका का नुकसान हो नहो इसरेल को इरान पूरी तरह बर्बाद करके रहेगा इरान को जब से रूस से हत्यार और सपोर्ट मिला है तब से इरान अटैकिंग मोड में है इरान और इसरेल के बीच युद्ध का माहौल बनने के बाद रूस ने इरान की 15 साल पूरानी डिमांड पूरी करते हुए उसे S-400 एयर डिफेंट सेस्टम देने का अलान कर दिया और यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए आप रोका सेस्टा लगाताट जारी है आप बने रमर सारी